हेलो दोस्तों आपका मेरे चानल में स्वागत है आज हम बनाएंगे अंगूर से एकदम टेस्टी सी हेल्दी सी ड्रेंक गर्मियों में पीने वाली और इसमें भरपूर मातरा में विटामिन पाव किलो अंगूर अब हम इसे साइड में रखके एक लेंगे बावल में हम लेंगे एक ग्लास पानी अब इसमें हम डालेंगे एक चोटा चमच नमाक एक चोथाई चमच हल्दी पावडर और इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसी पानी में हम डालेंगे अंगूर को और इन्हें हम दो से तीन मिनट तक रख देंगे इसमें ताकि इसमें जो भी बैक्टेरिया और जो भी जम्स हैं निकल जाए और यह अच्छे से क्लीन हो जाए इस तरीके से इसे चारो तरफ से घुमाते हुए आप इसमें रख सारे अंगूर को हम निकाल देंगे अंगूर हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा है इसमें विटामिन सी की मात्रा भरपूर पाए जाती है जो हमारे स्कीन के लिए हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है और जिने माइग्रेन का प्रोब्लम है वो इस जूस को प एससंफान को सबस्क्राइन और निदेंगे सारै दानों को सब्सक्राइब को सबस्क्राइब लाइब रिजेए सबस्कूरी से दानोً सिर्ट इसमें हम मिलाएंगे एक चॉथाइ चम्मच काले मिर्च जो हमारे जूस को ठोड़ा सा तीखा पंदेगा अब इसमें हम लेंगे काला नमक काला नमक से हमारे जूस में एकदम अच्छा सस्वाध आएगा आप इसमें हम मिलाएंगे एक से देड़ चमज चीनी अगर आप मीठा थोड़ा पसंद करते तो बिल्कुल मत मिलाईए अब इसमें हम मिलाएंगे थोड़े से पूदीने के पत्ते और आधा नेम्बू का जूस जो हमारी जूस को खटा मीठा तीखा चटपटा बनाएगा अब इसे हम ढकन लगा करके पीस लेंगे देखे मैंने जूस को पीस लिया अच्छे से छान लेंगे तक कि जो मोटे मोटे चंग्स है वो इसमें से निकल जाए और इसे हम चमच की मदद से निकाल लेंगे देखे इस तरीके से यह देखिए जो एक्स्ट्रा पार्ट बचे हैं यह निकल चुके हैं अब इने हम फेक देंगे अब चाहे आप तो ऐसे पी सकते हैं अगर आपका मन करें तो आप इसमें थोड़ा सा बर्फ डाल के पी सकते हैं देखिए हमारा एकदम हेल्दी सा ड्रिंक बन करके तयार हो चुका है अब हम लेंगे दो ग्लास अब उसमें हम इस जूस को डाल देंगे अब इसमें डालेंगे दो बर्फ के तुकड़े और उपर से हम रख देंगे थोड़े से पुदेनी के पत्ते यह बहुत अच्छा जूस बन करके तयार होता है शरीर के लिए बहुत फायदे मनत है इसे आपको ज़रूर एक बर बना कर पीना चाहिए आपको यह रेसिपी कैसी लगे आप मुझे कॉमेंट्स करके जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबस से पहले आप तक पहुच जाए धन्यवाद अब हम मिलेंगे एक और नहीं रेसिपी के साथ